चलिए, हेलो एवरीवन, काफ़ी समय से ये मांग आ रही थी कि सर जो अभी एग्जाम होने वाले हैं, यूनिवर्सिटी लेवल के जो एग्जाम होने वाले हैं, उसके लिए कुछ जो टॉपिक्स हैं इंपॉर्टेंट वो आप हमें बताइए, और टॉपिक्स के साथ साथ जो क्वेश्चन है उसके साथ साथ आंसर भी आप हमें बताइए। ठीक है, तो आज हम इस जो इस क्लास के अंदर बात करने वाले हैं, ये क्लास है important question for exam 2023। ये जो एग्जाम है ये आपके पास यूनिवर्सिटी लेवल के ऊपर जो अभी एग्जाम 6 अप्रैल से pdusu में स्टार्ट होने वाले हैं और उसके बाद जो यूनिवर्सिटीज हैं उसमें स्टार्ट होने वाले हैं, उनके लिए एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर है। स्पेशली इस पेपर को डिजाइन करा गया है पंडित दीनदयाल उपाध्याय शेखावाटी विश्वविद्यालय सीकर के जो बच्चे हैं उनके लिए। ये पूरी एक सीरीज है, इस पूरी सीरीज में अलग-अलग क्लासेस के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसके बारे में अपन Zoology के जो पेपर है उनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज हम जिसकी बात करने वाले हैं वो है B.Sc पार्ट सेकंड ईयर का पेपर। देखिए स्टूडेंट्स, इस बार का जो पेपर पैटर्न है उसमें और जो पुराने पेपर आ रहे थे उसमें डिफरेंस क्या है, सबसे पहली बात ये समझ लीजिए। आपके पास जब Covid at the time of duration of the Covid session के अंदर आपके पास जो पेपर आ रहा था उस पेपर में आपको 50% पेपर सॉल्व करना पड़ रहा था। इस बार आपको 100% पेपर सॉल्व करना है, इज दैट क्लियर? ये आप इस बात को पहले समझ जाएं। सेकंड थिंग, अब की बार आपको सेम वही कोविड से पहले वाला जो नियम था वही आपके पास लग गया है। आपको प्रत्येक यूनिट में से एक एक क्वेश्चन करना पड़ेगा। क्वेश्चन जो फर्स्ट है इट मस्ट बी कंपलसरी। इसके अलावा आपके पास 3 यूनिट हैं या 3 सेक्शन बोल दीजिए, section A B and C. उस प्रत्येक में से उस सेक्शन में से आपको एक एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है और कोई भी एक सेक्शन में से आप क्वेश्चन रिपीट कर सकते हैं। और फर्स्ट क्वेश्चन इसमें कंपलसरी। टोटल 5 क्वेश्चन आपके पास यहाँ पर बनते हैं, तो टोटल 5 क्वेश्चन ही आपको यहाँ पर करके आने पड़ेंगे। ये बात अपने दिमाग में अच्छी तरीके से बिठा लीजिए। राइटिंग स्किल आप लोगों की छूट चुकी है, उसकी प्रैक्टिस कर लीजिए। ये जो क्वेश्चन हम बता रहे हैं, लास्ट ईयर भी हमारा 100% जो गेस पेपर है वो यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन में देखा गया है। बट मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं, आप लोग इसके अलावा भी सिलेबस पढ़िए। ये एक गेस पेपर है जो हम लोग आपको बताते हैं हमारे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग, जो लास्ट ईयर के पेपर आए हैं उनके बेसिस पे ऑलमोस्ट क्वेश्चन इसमें से आते हैं, पर फिर भी आप अपनी भी तैयारी इसके अंदर रखनी है। ये नहीं मान लें कि सर यही आएगा, पूरा का पूरा एज इट इज पेपर आना इस, ये पॉसिबल नहीं है। हम कोशिश करते हैं कि मैक्सिमम कंटेंट हम यहाँ पे कवर कर पाए, अच्छे ढंग से कर पाए, जैसा कि हम लोग लास्ट 2 सालों के अंदर देख भी रहे हैं। चलिए, तो ये जो है ये class B S C part second year के लिए है। सब्जेक्ट है यहाँ पर Zoology Paper थर्ड जो है आपकी, इसके बारे में अपन यहाँ पर आज बात कर रहे हैं। इस पेपर का नाम है Immunology, Microbiology और Biotechnology। बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है, मैक्सिमम चांसेस बनते हैं Zoology में। इस पेपर में से आप, अ, मैक्सिमम 34 जो मार्क्स हैं, 34 आउट ऑफ 34 मार्क्स भी यहाँ पर गेन कर सकते हैं। ऐसा भी मैंने बहुत सारे स्टूडेंट में लास्ट ईयर देखा है। चलिए, तो सबसे पहले पार्ट फर्स्ट है और पार्ट सेकंड के अंदर, ये पार्ट सेकंड है, यहां पर सेक्शन ये ए है, ये सेक्शन बी है, सेक्शन सी अभी मैं राइट डाउन करवाऊंगा, सेक्शन सी, इस प्रकार से तीन सेक्शन में आपके पास क्वेश्चन यहां पर आएंगे। चलिए पेपर की बात कर लेते हैं। सबसे पहले part first attempt all question, यहां पर आपको 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 क्वेश्चन यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज हैप्टेन। हैप्टेन क्या चीज होते हैं, हैप्टेन कौन से मॉलिक्यूल्स होते हैं, उसके बारे में आपको लिखना है। Write the full form of PCR, polymer chain reaction. ये पीसीआर की जो फुल फॉर्म है ये क्या होती है। व्हाट इज प्लाज्मिड, प्लाज्मिड क्या होते हैं। What is acquired immunity, acquired immunity, immunity two types की होती है, इनेट इम्यूनिटी और एक्वायर्ड इम्यूनिटी। इट मींस वह इम्यूनिटी जो कि अपन बाहर से प्राप्त करते हैं, यानी शरीर से बाहर आउटर एनवायरनमेंट से प्राप्त करते हैं, उसको क्या बोलते हैं अपन, acquired immunity. Second, write the name of A L, A F L P. यहां पर बहुत सारी टेक्निक देखने को मिल सकती है, यहाँ पे कई बार आर ए पी डी भी देखने को मिल जाता है आप लोगों को, ठीक है, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखेंगे। What is plasma cells, plasma cells क्या चीज होती है। What is B lymphocyte cell, B lymphocyte cells क्या चीज होती है। Give the two example of gram positive and gram, give the two example of gram positive bacteria. यहां पर कई बार ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के जरिए ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया भी पूछ लेते हैं, तो इसको भी आप थोड़ा सा देखेंगे, ठीक है। चलिए, अब यहां से आपको जो एक क्वेश्चन जो अटेम्प्ट करना है वो एक क्वेश्चन तो आपने यहां से कर लिया इस पूरे का पूरे को। अब बचे कितने अपने पास, चार क्वेश्चन। चार क्वेश्चन में से आप सेक्शन ए से करेंगे एक क्वेश्चन, सेक्शन बी से और सेक्शन सी से। टोटल क्वेश्चन हो गया आपके पास। नंबर ऑफ क्वेश्चन अटेम्प्ट आपने कितने करे, 1 2 3 एंड 4। एक क्वेश्चन बचेगा, वो आप इसमें से कोई भी रिपीट कर सकते हैं। ये सब आपको इक्वल मार्क्स के देखने को मिलेंगे। पार्ट सेकंड में बात करते हैं अपन सेक्शन ए की। किसकी, सेक्शन ए की। देखिए इसके अंदर पहला क्वेश्चन है डिफाइन इम्यूनिटी। इम्यूनिटी क्या चीज होती है and describe the type of immunity in brief. Immunity के कितने टाइप्स होते हैं पूरा लिखना है आप लोगों को उसके अंदर, ठीक है। टू टाइप होती है, इनेट इम्यूनिटी और एक्वायर्ड इम्यूनिटी। एक्टिव पैसिव जो भी है वो सब आपको यहाँ पर इसमें लिख के आना है। राइट द शॉर्ट नोट। मैं हमेशा जो स्टूडेंट है उनको सजेस्ट करता हूं कि जब भी आपको कोई एक बड़े क्वेश्चन में से शॉर्ट नोट में से प्रेफरेंस देनी हो तो सबसे पहले आप जो प्रेफरेंस देंगे वो शॉर्ट नोट को देंगे। क्यों? कंटेंट होता है उसको आप इजीली लिख सकते हैं, बड़े वाले में फिर भी चांसेस कम होते हैं कि कंप्लीट जो हंड्रेड नंबर है वो आप लोगों को यहाँ पर मिल जाए, हंड्रेड परसेंट नंबर आपको यहाँ पर मिल जाए। बट शॉर्ट नोट में चांसेस बन जाते हैं कि वो अगर छह नंबर का क्वेश्चन है, तीन नंबर का क्वेश्चन है, तो उसमें थ्री आउट ऑफ थ्री भी वो दे सकता है। एंटीजन क्या चीज होते हैं, हैप्टेन क्या चीज होते हैं और स्ट्रक्चर ऑफ एंटीबॉडी कैसी होती है, वाई शेप, इसके बारे में भी डिटेल रिव्यू आप लोगों को अभी हमारे जो ऐप है उसके ऊपर दे रखा है। Describe, describe antigen antibody reaction, कितने टाइप के एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शंस होती है, किस प्रकार से वर्क करती हैं। ये हो गया सेक्शन ए। अगला है यहां पर सेक्शन बी। सेक्शन बी में है वो आप लोगों को दे रखा है write the difference between PK prokaryotic cells और यूकैरियोटिक सेल्स में क्या डिफरेंस होता है। Write about gram positive and gram negative bacteria, कि gram positive gram negative bacteria क्या होते हैं। Write the short note, again एक और शॉर्ट नोट यहां पर, कल्चर ऑफ बैक्टीरिया, बैक्टीरिया को अपन किस प्रकार से कल्चर कर सकते हैं। Genetical material so important, maximum chances होते हैं इसके यहां पर आने के। अगला है लुइस पाश्चर थ्योरी यहां पर क्या होती है। तो यहां पर अपन ने आपको बी तक, सेक्शन बी तक यहां पर बता दिया। ये ये क्वेश्चन है, इनको आप इजीली राइट डाउन कर लीजिए, वीडियो को पॉज कर लीजिए और इसको एक बार राइट डाउन कर लीजिए। चलिए अगला है सेक्शन सी। सेक्शन सी के अंदर अपन देखते हैं पहला question, write about gene transformation vector. Gene को ट्रांसफर करने के लिए या ट्रांसफॉर्मेशन करने के लिए कौन-कौन से वेक्टर्स का अपन यूज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है write the short note on, किस पे शॉर्ट नोट लिखना है, बैक्टीरियोफेज क्या चीज होती है, डीएनए सिंथेसिस क्या होता है और ट्रांसजेनिक एनिमल क्या चीज होते हैं। अगला है describe R DNA technology, R DNA technology को अपन किस प्रकार से डिस्क्राइब कर सकते हैं। अगेन एक और शॉर्ट नोट है, हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी किसे कहते हैं, प्रोडक्शन ऑफ मोनोक्लोनल एंटीबॉडी किसे कहते हैं, ह्यूमन जीनोम क्या चीज होते हैं। एक एएफएलपी जो टेक्निक है वो भी दे रखी है। What is cloning and write about use of bacteriophage, इसके बारे में भी अपन यहां पर देखेंगे। तो उसको राइट डाउन कर लें आप। तो अब आपको करना क्या है वो आप देखेंगे। आप लोगों को इसके अंदर कुछ ज्यादा मेहनत नहीं करनी है। आप लोग इसके नीचे जो डिस्क्रिप्शन एक लिंक दे रखा है उस लिंक पे जाइए, ऐप को डाउनलोड करिए और उस ऐप को डाउनलोड करने के बाद में जो B.Sc सेकेंड ईयर का जो कोर्स है उस कोर्स को आप, अ, उसका सिलेक्शन करिए। उस कोर्स का जब आप सिलेक्शन करेंगे, सिलेक्शन करने के बाद आप उसके अंदर जब ऐड हो जाएंगे तो वहां पर आपको एक फोल्डर मिलेगा। जब आप ऐड हो जाएंगे तो लाइब्रेरी का ऑप्शन यहाँ पे आप खोलेंगे, उसके अंदर आपको एक एक फोल्डर मिलेगा, उस फोल्डर में Important Question 2023 आप लोगों को मिलेगा। वहां पर आपको इन सभी क्वेश्चन के जो लिंक हैं, जो वीडियो चैनल जो है उनके लिंक प्लस उनके जो pdf नोट्स हैं वो आप लोगों को वहां पे अवेलेबल हो जाएंगे। सिंपल सा है, कुछ नहीं करना, उसमें आपको मैक्सिमम कंटेंट और जो Zoology है उसका भी मिल जाएगा। आज ये पेपर थर्ड के बारे में अपन बात करिए, नेक्स्ट वीडियो पेपर फर्स्ट और सेकंड के बारे में अपन बात करेंगे B.Sc पार्ट सेकंड ईयर का। इसी तरीके से B.Sc पार्ट फर्स्ट, थर्ड, M.Sc प्रीवियस और M.Sc Zoology सभी के Important Question हम लोग आपको यहाँ पे बताएंगे विथ वीडियो लेक्चर और नोट्स। थैंक यू।